दिन शुरू हुआ था इतनी उमीद से और उमंग से मैंने कहा कि ये गण की तंत्र पर विजय का प्रतीच है आज गण तंत्र से अपनी बात कहने जा रहा मैंने कहा इससे सुंदर द्रिश्य क्या हो सकता है कि देश के किसान तिरंगा लेके चल रहे है उधर जवान परेड कर रहे हैं इधर किसान परेड कर रहे हैं कितना सुंदर द्रिश्य है ये सोच के हम चले शाजापुर से और अमारी शाजापुर के परेड एक्जेक्ट्ली वैसी हुई जैसा हमने सोचा था सारा समय ईस परेड के साथ था मैं शाम 6-7 बजे तक हम बापस आए लेकिन परेट के पहला एक दो घंटा होते होते खबरे आनी शुरू हो गए सिंगो बॉर्डर में ये हो रहा है काजीपुर में ये हो गया है टीक्री में ये हो गया है उसके बाद लाल किले के बुद्रश है क्योंकि शर्म सार करने वाले बाद में फोन पुलिस की तरफ से क्वेरीज मीडिया की तरफ से बाच चीज करते करते शाम तक ठक भी गया शरीर से भी और शायद मन से शरीर से क्योंकि दो तीन दिन से दो दो तीन तीन घंटे सोए थे आने जाने में इतना समय लग रहा था और कल सारी परेड के बाद और मन से भूए कि सोचा था जवान और किसान एक साथ चलेंगे लेकिन द्रश्य आ रहे थे कि किसान ट्रेक्षर लेके जवान को भगा रहा है दोनों एक दूसरे के सामने खड़े सोचा था और बार बार कहा था दावा किया था कि तिरंगे की गरिमा उची होगी नीची नहीं होगी लेकिन लाल किला में जो हुआ वो तो नीचा करने वारा काम हुआ ना सोचा था कि गणतंत्र दिवस पर देश का माथा उचा होगा लेकिन वैसा तो नहीं हुआ इसलिए बार-बार सोचता रहा, बात करता रहा अपने आप से बात करता रहा रात को अच्छे से सो नहीं पाया सुबह उठा धूप खिली और सोचा कि पूरी इमानदारी से बात रखनी चाहिए किसी भी आंदोलन में, किसी भी यात्रा में एक मोड आता है जब आपको पूरे सच का सामना करना होगा तो मैं आपके सामने चार तथे रखूँगा चारों तथे हमें स्विकार करने की ज़रूदत है किसी भी तथे से अगर हम मूँ चुराएंगे तो हम इस आंदोलन के साथ, अपने साथ, किसान के साथ और देश के साथ ने आए नहीं है क्योंकि तमाम तरफ से, मीडिया की तरफ से आंदोलन के समर्थकों की तरफ से, आंदोलन के विरोधियों की तरफ से आपको सच का एक पहलू दिखाया जाएगा दूसरे को दबाया जाएगा लेकिन अब हमें पूरे सच को देखने की जड़ा पहला सच पहला सच ये है कि दरसल इस किसान गणतंत्रित परेड को अभूत पूर्व रेस्पॉन्स मिला है हम भूल गए इस बात को सरकारी हिसाब से एक लाख से ज़्यादा ट्रक दिल्ली के बाहर लाइन लगा के कल सुबह तक खड़े थे 25-30 किलोमीटर तक की लाइन थी एक तरफ दूसरी तरफ इतनी बड़ी बड़ी लाइने थी तो इतनी तरफ से लोग आए पंजाब और हरियाणा के तो कोने कोने से गाउं गाउं से लोग आए लेकिन सिर्फ वही से नहीं राजस्थान के इतना दूर-दूर से हमारे साथ ही यहां शाजापूर की परेड में शामिल हुए शाजापूर की परेड मसानी भराज से जो लोग चले चिला बॉर्डर, धासा बॉर्डर, कोई इंसिडेंट नहीं हुआ और मेवाद के अंदर सुलेडी बॉर्डर इन सबसे कोई इंसिडेंट नहीं हुआ incident नहीं हुआ तो मीडिया में चर्चा भी नहीं हुआ जाहां गवर होती है चर्चा हो जाती है गवर नहीं होती तो चर्चा नहीं हुआ incident हुए तीन जगे लेकिन वहां पे भी टिकरी बॉर्डर पे 90 प्रतिशत लोग अनुशासित रूप से बिलकुल जो रूट दिया गया था उससे चले तो पहला सच जिसको मीडिया का एक बड़ा हिस्सा मानना नहीं चाहता इस गणतंत्र परेड को अभूत पुर्व रेस्पॉंस मिला और कुछ एक लोगों को छोड़के सब ने अनुशासित का पालन किया सबग क्या निकलता है इससे सबग यह कि अंदोलन में उर्जा है रहेगी अंदोलन मजबोत हो रहा है अंदोलन व्यापक हो रहा है वो यह इसको नजर अंदाज ना करें दूसरा तत थे जिसको अंदोलन के कई वार मेरे साथ ही शायद कबूल ना करें वो ये कि कल जो हुआ वो बहुत गलत हुआ दुखद हुआ शर्म नाव क्या कुछ हुआ कम से कम दो-तीन जगहे पे बेरिकेट तोड़े गए यानि कि पुलिस प्रशासिल के साथ सेयूत किसान मोर्चा ने जो समझोता किया था जो बात हुई थी कि कहां हम जाएंगे कहां से जाएंगे उसको तोड़ा लिया ऐसा सिंगू बॉर्डर में हुआ ये टिकरी बॉर्डर में पीरागड़ी के दूसरा पुलिस पर हमला हुआ पुलिस की तरफ से भी हमला हुआ लेकिन पुलिस पर हमला हुआ वो जो इमेज आता है कि ट्रेक्टर गुमाया जा रह woods वाली अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं ये तो कोई एक्टिंग करके पुटेज नहीं बनवाई गई, यह सच है, ऐसा हुआ, और यह तो बहुत दुखद, निंदनी है, गर्टना है, बार बार हम कहते रहे, कि यह पुलिस वाला कौन है, यह युनिफॉर्म पहने हुए किसान है, किसान और जमान एक दूसरे के आमने सामने हो जाए, यह तो कर्टिफिकेशन नहीं हो सकता, इस पे किंतु परंतु लगाना तो गलत होगा, और तीसरा, जो लाल किले में हुआ, लाल किले के बारे में, पहले ऐसी बात फैलाई गई कि तिरंगा को उतार के, जो में लाल किले के ऊपर तिरंगा लगा होता है, उसको उतारा गया, जो बा पे प्रधानमंत्री जंडा फैराते हैं उस जगहें पे चड़के जो गुर्दवारे वाला निशान साब का जंडा लगाया गया ये तो राष्ट्रिये शोब का राष्ट्रिये शर्मिंदिगी का विश्या को लग चाहिए। तोहीन हो और वहाँ दूसरा जंडा लगाया जाया चाहिए तरंगा उतारा और नए उतारा दूसरा जंडा लगाया गया ये तो किसी भी हिंदुस्तानी के लिए शर्म की बात हो। कई लोगों का सर जुका होगा, जब मुझे पता लगा, तो मेरे साथ भी यही हुआ, यह क्या हो, सो दूसरी बात, दूसरा सच, कि जो हुआ, वो गलत हुआ, उस पे परदा डालने की कोई जरूरत नहीं है, उसको साफ साफ कहने की जरूरत है, निंदनी है, मतलब, आंदोलन म ऐसी घट्माएं हो सकती है, जहां आंदोलन में ऊर्जा है, वहां आंदोलन में नकारात्मक प्रवर्टी भी है, और कुछ अनहोनी होने की गुंजाईश, उसकी संभावना, उसकी आशंका है, थी, है, और रहे की, जिसके लिए बहुत साफधान होने की जरूरत है, तीसरा स सच, तीसरा सच ये कि जो कुछ हुआ है, इसा योग नहीं था, ऐसा नहीं है कि अचानक 26 तारीक की सुबह कुछ लोग आए, वो कुछ गरबर करके चलेगे, पता नहीं कौन आया, क्या करके गया, ऐसा कुछ नहीं था, अगर 25 तारीक की शाम को हम से पूछा जाता, पुलिस प्रशासन से पूछा जाता, कौन लोग गरबर करेंगे, तो वो एग्जेक्ली वही उत्तर देते जो कि कल रात पो उत्तर मिला, किन दो लोगों का नाम सामने आया है, सिंगू बार्डर पे एक संगठन है, किसान मजदूर संगर समीती, पंजाब का संगठन है, ये संगठन पंजाब का जो एका बना था, तीस संगठनों का पंजाब की यूनिटी बनी थी, उसका हिस्सा कभी नहीं रहा, फिर तीस के बत्तिस हो गए, उसका हिस्सा भी नहीं बना था, पंजाब के जो बत्तिस संगठन बैठके निर्ने करते हैं, उसका हिस्सा ये नहीं है, इसके न और इन लोगों ने बेरिगेट के उस तरफ यानि कि दिल्ली की तरफ पुलिस वाली तरफ जा कि अपना मोर्चा लगाया पुलिस ने कैसे इन्हें मोर्चा लगाने दिया पुलिस की तरफ मोर्चा कैसे लगाने दिया दिल्ली के बॉर्डर में कैसे लगाने दिया आप सोचिए पिछले दो महीने से ये भी वहाँ पे कायम है कभी कबार हमारी बीटिंग में चले आते हैं कहते हैं कि ने ने आपकी बाते हम नहीं मानेंगे और इन्हों ने परसों पच्छिस तारीख को बाकाइदा वीडियो डाल के कह दिया था हम सेयुत किसान मोर्चा की बात को बिलकुल नहीं मानते हम रिंग रोड पे जाएंगे हम ये करेंगे वो करेंगे सब कुछ नहीं इस पश्बोल रखा और चूंकि ये बैरियर के इस तरफ थे यानि कि पुलिस वाली साइट पे थे दिल्ली वाली साइट पे थे इसलिए जब पूरी परेड ने निकलना था तो इस सबसे आखिर में आने वाले व्यक्ति सबसे पहले हो गए सबसे आगे हो गए जिसका फायदा उठाके कल सारी खुराफात हुई यानि कि ये करने वाले लोग पहले से नोन थे इनका एटिचूट पहले से पता था ये खुराफात करेंगे हर तरह की कोशिश हुई 26 तारीख से पहले जब वीडियो हमने देखा हमने तमाम लोगों को इनके पास भीज़ा कि हाथ जोड़ो चलो किसान के लिए आप अलग संक्ठनों हमारा अनुशासन नहीं मानते कम सकम किसान की खाते आप एक दिन के लिए तो एक करलो कि वहाँ पे जाके भर भुर्दंग ना करो ये बात पुलिस को पता थी प्रशासन को पता थी सब को पता लेकिन ये हुआ दूसरा किसका नाम आ रहा है जो लाल किले में लोगों को भढ़काने का काम और वहाँ पे जो गुर्दवारे का निशान साब लगाया गया जो गुर्दवारे पे बहुत शोभा देता है लेकिन लाल किले पे शोभा नहीं देता लाल किले पे कोई किसी भी तरह का ध्वज लगे किसी धर्म का ध्वज लगे ये बात ठीक नहीं लेकिन वो करने वाले कौन थे दीप सिद्धू कौन है जीप सुद्धू के बारे में कहा जाता है कुछ का लाकार हैं बॉम्बे की इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं इनकी प्रसिद्धी ये है कि जब सन्नी देवल बीजेपी के कैंडिडेट थे तो ये उनके राइट हैंड मैं थे सब की चीजें तस्वीरें हैं और खुद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के साथ उनके घर सेवन रेस कोर्स के अंदर खिचाईवी तस्वीर है सेवन रेस कोर्स में आम आत्मी जा नहीं सकता प्रधान मंतरी का प्रशंसक भी नहीं जा सकता जो उनसे योही सेलफी लेता है वो भी नहीं जा सकता तो पाकाइद अप्धान मंत्वी एक फॉर्मल पोज में खड़े हैं सन्नी देवल उनके साथ हैं दीब सिद्दू उनके साथ है ये दीब सिद्दू हैं जो की अपने अलगाव वादी खालिस्तानी रूज़ान के लिए जाने जाते हैं इस किसान आंदोलन में पहले दिन से जंप कर रहे हैं जबकि अंबाला और पंजाब के बॉर्डर के उपर पहला बेरिकेट लगा था दीब सिद्दू वहाँ पहुँचे थे उन्होंने वहीं से अपना मोर्चा लगाया था और किसानों को कहा था कि मैं आपको समर्थक दोगा लेकिन पंजाब के जो किसान संग्ठन थे उन्होंने चार महीना पहले कह दिया था वहार रखा परसोनल पंगरा था जिसको एंगरेजी में बोला जाता है तो धाई महीना पहले मुझे पंजाब की किसान यूनियन का फोन आया तुरब कहते वे हमारे साथियों का ये आपने किस वेक्ति को हां कर दी आपको उनके स्टेज पे बिलकुल नहीं जाना चाहिए ये अलगावबादी लोग है इन खालिस्तानी रूजहान है इनसे बचके र लाल के लिए तक कैसे भुसने दिया गया अंदर जाके कैसे और लाल के लिए में पाकाइदा वो माइक लेके किसी पब्लिक एड्रेस सिस्टम पर भाशन दे रहे हैं कैसे हुआ आप ज़रा सोची तो तीसरा सच ये कि ये जान बूज कर तोड़ फोड की करवाई थी लोगों की करवाई थी ये देश द्रोह भी है किसान द्रोह भी है सबक सबक ही है कि किसान अंदोलन अब ऐसे लोगों के बारे में नरम या आत्मूंत के नहीं रह सकता सिर्फ ये कहके नहीं रह सकता कि ने ने इनको मंच में बताने दो ये यहां घूम रहे हैं इनको घूमन पा रहे हैं अब किसान आंदोलन ऐसे लोगों को बर्दाश्त नहीं कर सकता ऐसे लोगों पर काने लगाना हूँ नहीं तो ये आंदोलन चल नहीं सी चौथा सबक जब मैं इस बता रहा था कि ये कौन-कौन लोगों ने काम किया आपको लगा होगा कि कि हम अपने जिम्मभारि से बचने की कूछनी नग रहें, नहीं, ऐसा कुछ नहीं. चौता सच यह है, कि जिस आंदोलन की कॉल हमने दिया, जिस आंदोलन के लिए ڈरी हमने बिछाई, अब उस दरी पे कुछ भी होता है, तो उसकी नेतिक जिम्मेवारी से हम बच नहीं सकते हैं यह जो पूरा नेत्यत्व है हमारा संयूत किसान मोर्चा यह बात बिल्कुल सच है कि यह दोनों संक्नों से कि संयूत किसान मोर्चा का कोई संबंद नहीं है ये बात बिलकुल सच है कि संयुक्त मोर्चा ने हर जगें पे हमारे साथियों ने खड़े हो चाहे वो टिक्री बॉर्डर हो नांगलोई का नाका हो जहां तोड़ा जा रहा आता चाहे गाजीपुर का नाका हो संयुक्त किसान मोर्चा के लीडर्स ने ग्राउंड पे खड़े होके लोगों को कहा नहीं हमें रूट पे चलना है ये बात सच है कि सेयुक्त किसान मोर्चा के तमाम लीडर्स ने एक दम अपील करनी शुरू की जैसे ही हिंसा के समाचार आए हमने एक दम कहा हिंसा नहीं होनी चाहिए और इसके लिए शांती की अपील की हर तरह के मैसेजिस भेजे राजेबाल जी ने किया मैंने एक वीडियो रिलीज किया तमाम साथियों ने किया ये बात भी सच है कि शाम छे बजे जैसे ही हमें लगा कि स्थिती इतनी जादा बेकाबू हो चुकी है लोग चारों तरफ पहले हुए हैं हमें पता लगा पीरा गड़ी से कुछ लोगा फिलार के लिए की तरफ और चल दिये हैं तो श बुलाए हुए आंदोलन में कुछ गरबड़ी हुँती है तो मैं उसकी नैतिक जिम्मेवारी से बच नहीं सकता इसके जिम्मेवारी तो हमें लेनी कुछ और आगे के लिए सतर को मुला कहीं ना कहीं ये आंदोलन बेकाबू हुआ बदमाशी अगर किसी दूसरे ने की मैंने बदमाशी होने दी तब भी मेरा कसूर है अगर मैं बदमाशी को कंट्रोल नहीं कर पाया तब भी कहीं ना कहीं मेरा कसूर है केबल दूसरे के ऊपर उंगली उठा के मैं नहीं बच पाँगा पुलिस से गफलत हुई पुलिस ने पुलिस की तरफ से जाती हूँ, इसमें कोई शक्त है, लेकिन जाती तो हमारी तरफ से भी कही ऐसे जंडे थे, लाल किले बाले में मैं देख रहा था, कही ऐसे जंडे थे, अब सच्चे थे, नकली थे, मैं नहीं जाता, लेकिन जंडे थे, जो कि किसान आंदोलन के जंडे थे भिसानान बोलन के साथ ही होगे झंडे थे, हमारे सुखनों के झंडे थे आंदोलन बे काबू हुआ, और बे काबू आंदोलन कभी भी अपने लक्ष को प्राप्ट नहीं कर सकता तो चौथा सबक अब नित्रित्व को ज्यादा और ज्यादा गंभीरता और ज्यादा जिम्मेवारी और ज्यादा अनुशासन से काम करना होगा अब इस अंदोलन को एक बाढ़ की तरह एक भीड की तरह नहीं रहने दिया जा सकता इसमें अब निच्चतु को जिम्मेवारी लेनी होगी, स्पष्ट इशा देनी होगी, अनुशासन करना होगा, जरूरत हो तो बुरा बनना पड़ेगा, दो-चार लोगों की सुननी पड़ेगी, आलोचना सुननी पड़ेगी, लेकिन आलोचना सुने बिना, बुरा बने बिन बढ़ी है, बहुत बढ़ी है, दूसरा, लेकिन साथ में नकारात्मक प्रविती है, बिगड़ने की गुजाइश है, तीसरा, अंदोलन को तोड़ने वाले लोग सक्रिये हैं, उनको पीछे पता नहीं किस-किस की मदद है, बहुत बड़े-बड़े खेल हो सकते हैं, आज से 20 स साल बाद पता लगेगा कहां से उनको पैसा आ रहा था, कौन सी एजिंसी किसके पीछे थी, लेकिन अंदोलन को तोड़ने वाली शक्तियां बड़ी हैं, सक्रिये हैं, उनका मुकाबला करना हो, चौथा, नेत्रित्व, अब धिला नहीं किसकता, नेत्रित्व को ज़्यादा कफीरता, ज्यादा सजिद्गी, ज्यादा जिम्मेवारी के साथ व्यावार करना हैं, आगे बढ़ेगा, जो हुआ, उसके बारे में अफसोस सब के मल में, कल हमने एक अपना साथ ही भी होया, एक वर्शन ये है कि उसे गोली लगी, वीडियो से लगता है कि शायद गिरने से हुआ, या दोनों चीज़ें हुई हम नहीं चालते हैं, लेकिन एक साथ ही हमने कल खोया, और बहुत कुछ हो सकता, थोड़ी सी अगर और चूप कहीं हो जा रहे हैं, तो कल गोली चल सकता, बहुत कुछ हो सकता, इसका एहसास पुरे नित्रतु को है, जिम्मेवार सब लोग मिलेंगे, सोचेंगे, बात करेंगे, आगे का रास्ता बनाएं, लेकिन आंदोलन वही हो जो अनुशासन में रखा जासे, उतना ही पानी छोड़िए नहर में, जितना आप नहर के अंदर बान सकते, उससे जादा छोड़ेंगे, पानी बाहर जाएगा, बिखरेग उस्ताफुच गवर्णों की बाढ़ आएगा, तो आगे का प्रोग्राम वो हो, और एक व्यवस्थित तरीके से बात्चीत करने का तरीका निकले, कल हो सकता है सरकार की तरस से, तो अंदोलने की दुश्री से मैंने बोला, सरकार की दुश्री, हो सकता है कई लोग सरकार में बड़े खुश हो गई हूँ, मैं तो पिसले दो महीने से बोल रहा हूँ कि भाई, सरकार को सिर्फ 90 सेकिंड की फुटेज का इंतजार है, सरकार बस ये सूच रही है कि कुछ इन से उच नीच हो, 90 सेकिंड की एक फुटेज निकले, देखो किसान ये कर रहा है, और फिर उस आपको भी दोश देना चाहिए, सिर्फ दूसरों को दोश नहीं देना चाहिए, अगर वैसा है, तो सरकार हो सकता ये सोचे कि चलो, अब तो इनको बदनाम करने का अच्छा मसाला हाथ में आ गया, अब आंदोलन को बदनाम करो, इनकी बात मानने की कोई जरूरत नहीं, भाव है कि किसान के साथ अग्याय को जिनके पास, जिनके पस पास तक किसान की बात पहुंची है, वो लोग छोटा महसूस दाए, वो लोग किसान मायूस होके दिल्ली से ना लोगे, देश के किसान को ये महसूस दाए, कि एक बात फिर नहीं हार क्या है, ये चिंता सिर्फ अंदोलन कारियों की नहीं होनी चाहिए, ये चिंता सिर्फ सरकार की नहीं होनी चाहिए, ये हम सब क्यों पूरे देश की चिंता की चाहिए, क्योंकि ये अंदोलन सिर्फ किसानों का अंदोलन नहीं है, पूरे देश का आप, इसलिए पूरे देश को किसान की चिंता करनी चाह और पहले से और ज़्यादा मजबूत होगा इसी विश्वास के साथ आज बाचीत को सबाव करता हूं